बुद्ध ने स्वयं कहा है कि अगर किसी बात को मैं कहता हूँ तो उसे इसलिए मत मानो कि मैं कहता हूँ। किसी बात को आप इसलिए ना माने क्योंकि वो बड़े बड़े धर्म ग्रंथों में लिखी गई है। जब तक कोई बात आपके तर्क और बुद्धि के, की कसौटी पर, लॉजिक और रीजन पर सही सही ना उतरती हो तो उस बात को कभी नहीं मानना चाहिए।
नमस्कार, SM NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं सरिता कुमार और आप देख रहे हैं SM NEWS. आज हमारे साथ हैं एडवोकेट I R Singh ji, जो कि बहुजन समाज को जागरूक करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं और बहुजन समाज के बहुत बड़े एक्टिविस्ट हैं। आज हम इनसे पूछना चाहेंगे कि क्या बौद्ध धर्म विज्ञान पर आधारित है या पाखंडों पर?
देखिए, मैं पहले तो आप सभी का स्वागत करता हूँ। दूसरा, जो बौद्ध धर्म है, बौद्ध धर्म विज्ञान पर आधारित है और बौद्ध धर्म को एक नगद धर्म कहा जाता है कि जब भी आप बौद्ध धर्म में, जब भी आप बौद्ध धर्म में अच्छे काम करेंगे तो तुरंत उसका आपको फल मिलेगा तत्काल। और बौद्ध धर्म एक वैज्ञानिक धर्म है, ये विज्ञान के खिलाफ नहीं है बल्कि विज्ञान का पर्यायवाची बौद्ध धर्म है। दूसरा, मैं आपको ये बतलाना चाहता हूँ कि जो अंधविश्वास से संबंधित है, और धर्म दो प्रकार के होते हैं, एक वो धर्म होता है जो विज्ञान विज्ञान पर आधारित होता है, दूसरे धर्म वो होते हैं जो अंधविश्वास पर, सुपरस्टिशन पर और लोगों के, लोगों को गुमराह करके, एक्सप्लोइट करके, उनका शोषण कर कर उनसे धन का अर्जन करते हैं। बौद्ध धर्म एक विज्ञान धर्म है और बौद्ध धर्म में अंधविश्वास का कोई भी स्थान नहीं है। बौद्ध धर्म के अंदर ये बताया गया है कि कि अनात्मवाद और अनिश्वरवाद दो ऐसे कुलाड़े हैं जो हमेशा बौद्ध धर्म को हर प्रकार से महफूज रखते हैं और उनके अंदर सुपरस्टिशन की, अंधविश्वास की कोई जगह नहीं है। बुद्ध का धर्म विज्ञान का धर्म है, बुद्ध का धर्म मानवता का धर्म है और बुद्ध का जो धर्म है वो इक्वलिटी, लिबर्टी एंड फ्रेटर्निटी पर आधारित है, समानता, निस्वार्थता, भाईचारे पर और स्वतंत्रता पर आधारित है। इसलिए बौद्ध धर्म विज्ञान का पूरी तरह समर्थन, दुनिया में केवल एक ही धर्म है जो विज्ञान का समर्थन करते हैं और बौद्ध धर्म में अंधविश्वास और पाखंड का कोई कोई भी कोई स्थान नहीं है। बुद्ध ने स्वयं कहा है कि अगर किसी बात को मैं कहता हूँ तो उसे इसलिए मत मानो कि मैं कहता हूँ, किसी बात को आप इसलिए ना माने क्योंकि वो बड़े बड़े धर्म ग्रंथों में लिखी गई है। जब तक कोई बात आपके तर्क और बुद्धि के, की कसौटी पर, लॉजिक और रीजन पर सही सही ना उतरती हो तो उस बात को कभी नहीं मानना चाहिए। और हम कह सकते हैं कि बुद्ध का जो धर्म है वो पूर्णतः वैज्ञानिक धर्म है, मानवता का धर्म है और विज्ञान का समर्थक है। और और दूसरे जो धर्म है वो विज्ञान वो छिपाना चाहते हैं, वो लोगों को अंधविश्वास में रखना चाहते हैं, सुपरस्टिशन में रखना चाहते हैं और ये लोग मानवता का शोषण करना चाहते हैं। जबकि बुद्ध ने अंतिम समय में आनंद से कहा था, अंतिम समय में कि आनंद मेरा जो धर्म है वो खुली हुई हाथों की तरह है, बंद मुट्ठी की तरह मैंने किसी राज को नहीं रखा है। तो हर तरह का जो अंधविश्वास और अनाथ और अनात्मवाद का, सुपरस्टिशन का बौद्ध धर्म विनाश करता है और केवल बौद्ध धर्म अकेला भारत में एक ऐसा धर्म है जो विज्ञान की, जो विज्ञान का समर्थक है। इसलिए हम बौद्ध धर्म को विज्ञान का एक पर्यायवाची शब्द कह सकते हैं। Thank you very much.
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।